तो देखिए जब भी इस तरह की कोई custom List आपको बनानी हो, देखिए ये custom List मैंने आपको अभी जो वीडियो अपलोड की उसमें दिखाया था। देखिए कैसे बनेगी ये custom List, पहले दिखा देता हूँ काम कैसे करेगी। जैसे मान लीजिए नेम यहाँ लिखा मैंने, ये नेम लिखा और यहाँ से ड्रैग करवाते हुए अगर चले जा रहे हैं तो आप यहाँ देखेंगे कि बहुत सारे नाम आ रहे हैं। तो इसी तरह की एक custom List हमें बनानी है। करना क्या होगा इसके लिए, करना कुछ नहीं है, आपको सीधा टूल्स पे चले जाना है। ये टूल्स पे आ गए, ये लीब्रा कैल्क है, एक्सेल नहीं है, ध्यान दीजिएगा, ये लीब्रा कैल्क की बात कर रहा हूँ, ये ओपन ऑफिस कैल्क भी नहीं, लीब्रा कैल्क की बात कर रहा हूँ। हालांकि सिस्टम लगभग ओपन ऑफिस कैल्क और लीब्रा कैल्क में एक ही है, ठीक है। तो यहाँ पर आ गए। अब यहाँ पर देखिए ऑप्शन दिया होगा नीचे, Alt F12 shortcut की होती है। Alt के साथ क्या प्रेस करेंगे, F12। Shortcut की क्या है, Alt और F12, function button F12। जैसे ही प्रेस करेंगे तो ये लिस्ट ओपन हो जाती है, ठीक है। अब यहाँ पर ये लिस्ट आपको कुछ इस तरीके से दिखाई पड़ेगी, देख रहे हैं। यहाँ पर ये जो लीब्रा कैल्क ऑफिस कैल्क है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। ये जो प्लस का साइन दिया गया है इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करते हैं तो ये पूरी लिस्ट ओपन हो जाती है। अब यहाँ शॉर्ट लिस्ट पे क्लिक कर दीजिए, क्लिक कर दिया, ये शॉर्ट लिस्ट दिख रही है आपको, ठीक है। अब यहाँ पर ये तमाम लिस्ट आपको नजर आएंगी, देख रहे हैं कि नहीं, ये सारा लिस्ट। अब इसमें देखिए मंडे ट्यूसडे और जो हमने नेम जो बनाया था वो भी यहाँ दिया हुआ है। अगर इसको हटाना है तो हम यहाँ से इसको डिलीट कर सकते हैं, इसको डिलीट कर देंगे और फिर यहाँ लिखेंगे, देखिए ये हो गया ना। अब यहाँ से अप्लाई करके ओके कर दीजिए। तो अभी हम यहाँ नेम लिख करके दोबारा ड्रैग करेंगे तो कुछ नहीं आएगा। देखिए ये नेम हो गया और यहाँ लिखा हमने, और यहाँ से आप ड्रैग करवा रहे हैं तो खाली नेम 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 आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर हमको जाना है, ठीक है। यहाँ पे चलते हैं वापिस से टूल्स पे। टूल्स पे आने के बाद कहाँ जाना है, ऑप्शन पे जाना है। ऑप्शन पे जाने के बाद आपको यहाँ पर आना है, ये जो है ना, ये जो लिब्रा ऑफिस कैल्क है, यहाँ पर आना है, प्लस के साइन पे क्लिक करना है, ठीक है। अब देखिएगा नीचे आपको ये बहुत सारी इस तरह से लिस्ट आपको शो करेगी, ठीक है। यहाँ आपको यहाँ न्यू पे आना है, ये जो न्यू दिख रहा है यहाँ पे आ जाइए, आ गए न्यू पे। लिस्ट हमें किसकी बनानी है, जैसे सपोज कीजिए लिस्ट हम बना रहे हैं कंट्रीज की, तो ये लिख रहे हैं हम कंट्री, या फिर नेम ऑफ कंट्री दे दे रहे हैं। यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ नेम ऑफ कंट्री। यही सेम चीज आपको अपने स्प्रेडशीट पे टाइप करना होगा, ठीक है। नेम ऑफ कंट्री जो आपकी लिब्रा ऑफिस की स्प्रेडशीट है उस पे आपको यही चीज टाइप करनी होगी। तो ये नेम ऑफ कंट्री हमने दे दिया। अब यहाँ पे लाइन से नाम देना है कंट्रीज का, ठीक है। एंटर करिए, नीचे आइए, नाम दीजिए कंट्री का। लाइक यहाँ पे देते हैं इंडिया, INDIA, India दे दिया। फिर एंटर करके नीचे आइए, यहाँ पे दे दीजिए यूएस, ये लिख दिया यूएस। यहाँ पे एंटर करके नीचे आइए, यहाँ पे दे दीजिए रशिया, ठीक है। यहाँ पे दे दीजिए नेपाल, यहाँ पे दे दीजिए बांग्लादेश। जो भी कंट्रीज के नाम आप देना चाहते हैं यहाँ पे आसानी के साथ दे सकते हैं। बांग्लादेश, ये हो गया ना। ये करने के बाद एंटर करिए, फिर यहाँ पे दे दीजिए पाकिस्तान, ये दे दिया पाकिस्तान, ठीक है। फिर एंटर करके नीचे आइए, आगे कोई और भी कंट्री का नाम देना चाहते हैं तो दे सकते हैं, नो प्रॉब्लम, ठीक है। यहाँ लिख दिया फिलीपींस, फिलीपींस, तो ये लिख दिया फिलीपीन, ओके। और अब हमें ऐड करवाना है इसको, ये जो ऐड दिया ना इस पर क्लिक करना है, ऐड करवा दिया। अब यहां से ओके करिए, ओके हो गया। हमने क्या लिखा था, हमने लिखा था नेम ऑफ कंट्री, ये नेम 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 जो आ रहा है इसको हटा दीजिए। यहाँ पे हेडिंग दे दीजिए नेम ऑफ कंट्री, लिखिए नेम, फिर लिखिए ऑफ, फिर लिखिए कंट्री, ये लिख दिया नेम ऑफ कंट्री, ठीक है। इसी तरीके से जो भी आपको लिस्ट प्रिपेयर करनी है उसका हेडिंग दे करके और लिस्ट आप प्रिपेयर कर सकते हैं। यहाँ थोड़ा सा इसको बड़ा कर लेते हैं, ये कर लिया हमने इसको बड़ा, ठीक है। बड़ा कर लेने के बाद आप इसको खाली ड्रैग करवाइए, देखिए ये जादू हो जाएगा। देख रहे हैं यहाँ पे कंट्री की लिस्ट अपने आप आती चली जा रही है। जैसे एक्सेल में नहीं कर सकते आप, लिब्रा कैल्क में, ओपन ऑफिस में भी कर सकते हैं। सेम सिस्टम ओपन ऑफिस में भी यही है, लगभग दोनों एक ही जैसा दिखता है, एक ही जैसा काम भी है, ठीक है। तो यहाँ पर लिब्रा ऑफिस में इस तरीके से कैल्क में जाकर के आप कर सकते हैं, आसानी के साथ custom List बना सकते हैं। तो कैसी लगी ये वीडियो कमेंट सेक्शन में बताइएगा, और सवाल कोई हो, सुझाव कोई हो तो देते रहिएगा। Thank you for watching this video.